हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है शुरू का ज्ञान यूट्यूब चैनल में। और तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे adsense से जुड़ी ऐसे पांच सवालों के बारे में जो आप सभी के दिमाग में आता होगा पर उनका जवाब आपको नहीं मिलता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। बट उससे पहले ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो पूरा वीडियो को ज़रूर देखते रहिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में हम लाइक ही रखते हैं पच्चीस लाइक का। मुझे पता है आप पच्चीस लाइक कर दोगे। तो फ्रेंड्स, पहला जो सवाल सब लोगों के दिमाग में आता है कि एक आदमी का कितना adsense account होता है। अगर हमारा एक adsense account ब्लॉक हो जाता है तो क्या हम अपने नाम से दोबारा adsense account ओपन कर सकते हैं या फिर नहीं? तो फ्रेंड्स, एक आदमी का सिर्फ एक ही adsense account होता है, तो यहाँ पे आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपनी माँ का, पापा का या फिर भाई बहन, अंकल आंटी किसी के भी नाम पे adsense account ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। सेकंड जो क्वेश्चन है वो है फ्रेंड्स, अगर हमारा adsense account का सी टी आर टेन परसेंट से ऊपर हो जाता है तो क्या हमारा adsense डिसेबल होगा? तो अगर ऐसा होता है तो हमें इससे कैसे बचना है? तो फ्रेंड्स, अगर आपका adsense account का सी टी आर टेन परसेंट से ऊपर होता है तो आपका जो है adsense डिसेबल होने का चांसेस है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका जो वायरल वीडियो है उसको आपको स्किपेबल एड्स और नॉन स्किपेबल एड्स जो होते हैं उसे डिसेबल कर देना है। तो उससे क्या होगा, वीडियो में इनवैलिड क्लिक्स नहीं होगा और आपका सी टी आर दो तीन दिनों में नॉर्मल हो जाएगा। तीसरा जो क्वेश्चन सब लोगों के दिमाग में आता है फ्रेंड्स वो है हमारा adsense का जो पिन, आप सभी को पता है दस डॉलर होने के बाद एक पिन आता है, वो पिन हम कितने टाइम अपने घर पे मंगवा सकते हैं? फ्रेंड्स, आप अपने adsense का जो पिन है वो थ्री टाइम अपने घर पे मंगवा सकते हैं। अगर तीसरी बार भी आपके पास नहीं पहुंचा है तो आपको चौथी बार अप्लाई करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना है, फर्स्ट बार जो अप्लाई करना है उसके बाद एक महीने बाद आपको फिर से यहाँ पे जो एक्शन का बटन मिल जाएगा, वहाँ से सेकंड टाइम मंगवा सकते हैं। उसके बाद थर्ड टाइम जो है अपने घर पे मंगवा सकते हैं। फोर्थ जो क्वेश्चन सब लोगों के दिमाग में आता है वो हो सकता है फ्रेंड्स कि हमारा अगर adsense का पिन तीन बार हमारे घर पे नहीं आएगा, गाँव में ऐसा होता है कि यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का सुविधा इतना अच्छा नहीं होता है और लोगों को भी ट्रैक करना इतना आसान नहीं होता है, तो उससे क्या होता है adsense का पिन नहीं मिलता है बहुत लोगों को। तो अगर ऐसा होता है आपके साथ तो क्या होगा? तो फ्रेंड्स, आपके adsense में एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली अपने जो गवर्नमेंट आईडी प्रूफ है, आधार कार्ड या पैन कार्ड, उससे आप अपने adsense account को वेरीफाई कर सकते हैं। तो फिफ्थ जो क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि हमारा अगर adsense account जिस नाम से है, क्या हमारा बैंक अकाउंट भी उसी नाम से होना चाहिए? तो ऐसा कुछ रूल नहीं है फ्रेंड्स। अगर आपके नाम से बैंक अकाउंट है और आपने पापा के adsense पे लिंक करना चाहते हैं तो ऐसा भी होगा। अगर adsense जो है आपके पापा के नाम से है और आप अपने अकाउंट में पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं तो वो भी आप लिंक करके कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले किसी नए वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।